नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है CHARCHAA में। जैसा कि आप देख रहे हैं, इनका नाम है सुधीर कुमार सुमन। ये कोई गायक नहीं है, ये कोई म्यूजिशियन नहीं है, ना ही ये कोई डायरेक्टर हैं। ये हैं एक आम इंसान, वह आम इंसान जो दूसरे के ऊपर विश्वास करता है और फिर उसे धोखा मिलता है। इनका एक भांजा है इंद्रजीत बिहारी, जिसको ये आगे ले जाना चाहते हैं गायकी के क्षेत्र में, लेकिन इनके साथ किसी ने धोखा किया है, जैसा कि मुझे इन्होंने फोन में बताया है। ऑन कैमरा आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि इनके साथ किसने चीट किया है, किसने फ्रॉड किया है। नमस्कार भाई,
नमस्कार सर, CHARCHAA न्यूज़ में जो भी देख रहे हैं हमारे बंधु भाई दोस्त सबको नमस्कार। हाँ जी, पूरी बात है सर, ये लोग ये हमारे एक एटी म्यूजिक है, उससे मैंने सॉन्ग रिकॉर्डिंग का बात किया था, वीडियो का भी।
क्या है पूरी बात बताइए, क्या दिक्कत है आपको?
उसने मेरे साथ पैसा जो भी वो उसने बोला उसका सारा पेड कर दिया। उसके बाद में वो मेरे को बार बार धमकी भी दे रहा, मैं तुम्हारा वीडियो रिलीज नहीं करूँगा, जो तुम्हें इच्छा है वो कर लो।
जो आपको धमकी दे रहा है उनका नाम क्या है?
सर इम्तियाज खान है उसका, एटी म्यूजिक दिल्ली है, जो कि वजीरपुर में है सर।
वो म्यूजिक कंपनी के मालिक हैं?
हाँ जी
आपने पैसे किसको पे किए थे?
सर, उसको इम्तियाज खान को ही अकाउंट द्वारा सारा पे, पे किया। और कुछ जिस दिन उससे हमको बात हुआ था उस दिन भी कुछ हमने दिए थे। उसका मैंने रसीद मांगे तो उसने बोला स्टूडियो का कोई रसीद नहीं होता है, जो आपने अकाउंट द्वारा पेमेंट किए हो वो आपके रसीद है।
आपने टोटल कितने पैसे पे किए हैं सर?
सर उसका जो है ना वो जितना पैसे चाहिए उतना मैंने पे कर दिया उसके।
कितना कितना?
सर उसने हर गाने का मेरे से मांगा था तीन हज़ार रुपया, उसने हम कर दिया।
हम्म
उसके बाद ये जितना भी सॉन्ग हुआ मेरा उसमें छः
आपने कितने गाने कराने के लिए उनको पैसे दिए हैं?
चार गाने के लिए सर।
चार गाने का आप बोल रहे हैं कि एक गाने का उन्होंने तीन हजार मांगा था, इसका मतलब आपने बारह हजार उनको दिए।
हाँ जी, ग्यारह हज़ार छः सौ पचास हमने दे दिया।
ग्यारह हजार छह सौ पचास रुपये आपने उनको दे दिए। आपके पास सबूत है?
बिल्कुल सबूत है सर।
आपने जो पैसे पे किए ऑनलाइन ट्रांसफर किए हैं?
Yes sir.
तो अभी जो आपने ग्यारह हजार छह सौ रुपये उनको आपने पे कर दिए, सॉरी ग्यारह हजार छह सौ पचास रुपए जो आपने पे कर दिए, तो इम्तियाज जी जो कि एटी म्यूजिक चलाते हैं वो क्या बोल रहे हैं?
वो बोल रहे हैं जो हमें अब इसका पोस्टर डिजाइनिंग का भी पैसे चाहिए।
हम्म
तो हमने बोले ठीक है, आपको पोस्टर डिजाइनिंग का भी हम पैसे देंगे, लेकिन आप एक भी सॉन्ग मेरा रिलीज कर दो, उसके बाद मैंने सारा पैसे देंगे।
हम्म
उसने जब भी मेरे से वीडियो का बात किया
तो पोस्टर डिजाइनिंग का पैसा क्या उन्होंने शुरू में बोला था कि आपको अलग से देना पड़ेगा?
कुछ नहीं, ये सब कुछ नहीं बोला था।
उन्होंने मात्र आपको ये बोला था कि चार वीडियो के एक वीडियो के हिसाब से तीन हजार, चार वीडियो के बारह हजार, यही बोला था।
जी जी जी।
और रिलीज कहां से, उन्हीं कंपनी से कर रहे हैं, बाहर से कर रहे हैं?
नहीं सर, जेके यादव जो बीस लाख का सब्सक्राइबर है, जो उसका अच्छा चैनल है, जो बढ़िया चैनल है, उस चैनल पर मेन चैनल पर बोला रिलीज हम कर देंगे। अब उसने बोल रहा है एक हज़ार रुपया रिलीजिंग चार्ज भी दो हमें।
अच्छा, क्या नाम बताएं? इम्तियाज जी जो हैं वो केटी म्यूजिक चलाते हैं।
Eighty music, Eighty music.
कौन सा? Eighty music.
जी जी।
और उनको आपने वीडियो करने के लिए दिया, ऑडियो किसने किया?
वीडियो सर उसने बोला तुम रिकॉर्ड करके दोगे तो हमें तीन हज़ार रुपया लेंगे, अगर रिकॉर्ड करके नहीं दोगे तो हम चार हज़ार रुपया लेंगे। तो
तो आपने ऑडियो खुद बनवाया, ऑडियो उनको दिया, सिर्फ वीडियो के लिए आपने चार वीडियो के लिए बारह हजार रुपए पे किए।
जी सर।
तो ऑडियो आपका, खाली वीडियो वीडियो का, और उन्होंने क्या बोला कि जेके यादव से रिलीज करवाएंगे।
जी सर।
तो आपने डायरेक्ट जेके यादव से कंसल्ट क्यों नहीं किया, उन कंपनी से बात क्यों नहीं की?
सर मेन दिक्कत था लॉकडाउन था, उसके वजह से हम नहीं जा पाए, और बच्चा भी मेरा बिहार में थे, उसने बोला लिपसिंग कटवा के हमें दे दो, तुम्हारा वीडियो क्लियर करके हम।
हम्म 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 वो बच्चा, वो छोटा बाबू कहाँ है इस समय?
सर बिहार में ही है,
उसके मदर फादर?
वो उसका एक्सपायर कर गया सर।
तो आप उनके सगे मामा हैं।
जी मैं सगा मामा हूँ उसका।
देखिए, मैं जहां तक इस बात को समझ में पाया हूं, जो भी इम्तियाज भाई हैं ये जैसा कि बोल रहे हैं, इनके पास प्रूफ है, ग्यारह हजार छह सौ पचास रुपए उन्होंने आपको पे किए हैं। आपके हिसाब से बोल रहे हो कि और पोस्टर का भी पैसा चाहिए, तो आप क्यों मांग रहे हो भैया? आपने वीडियो के पैसे मांगे, चार वीडियो के पैसे आपने मांगे, बारह हजार आपके होते हैं, ग्यारह हजार छह सौ पचास पे कर दिया, जो भी ढाई तीन साढ़े तीन सौ आपके बनते हैं वो आप लीजिए, आप कंपनी को दीजिए जेके यादव को। अगर वो मांगते हैं तो फिर बताइए आप। और दूसरी चीज, आपने इनको ये बोला कि बारह हजार में चार वीडियो भी आपका शूट करेंगे और जेके यादव के मेन चैनल से रिलीज भी करवा देंगे। आप इस भाई की अवस्था देखिए, ये मजदूरी करते हैं और जिसके बच्चे के लिए आए वो बच्चा अनाथ है, वो भी उसको आगे बढ़ाना चाहते हैं। भाईजान आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? पैसा कहां लेके जाएंगे आप? आपके पास सारा प्रूफ है,
जी सर मेरे पास सारा प्रूफ है उसका।
आप लीगल जा सकते हैं।
बिल्कुल सर जाएंगे,
अगर मान लीजिए इम्तियाज भाई बोलते हैं कि हम पैसा आपका नहीं देंगे या वीडियो रिलीज नहीं करेंगे, तो आप, आप क्या करेंगे?
उसके लिए सर कानून करेंगे, उसके लिए चाहे जहाँ तक हमें लड़ने पड़ेगा उसके लिए लड़ेंगे।
आप कोर्ट जाएंगे?
बिल्कुल जाएंगे सर।
एक एक डिटेल आपके पास सारी पड़ी हुई है।
बिल्कुल है सर।
लेकिन मैं आपको भाईजान एक बात समझाना चाहता हूं, अगर आपको जेके यादव में गाना रिलीज कराना है तो आप फोन कर सकते हैं जेके यादव में कि भैया मुझे गाना रिलीज कराना है। देखिए, इसमें जेके यादव कंपनी की गलती बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ना ही आपने जेके यादव से बात की, ना ही जेके यादव कंपनी के ऑनर या जो भी स्टाफ है उनको पता है कि आपने किसी को पैसे दिए हैं वीडियो बनवा के उनकी कंपनी से रिलीज करने के लिए। जेके यादव की बिल्कुल गलती नहीं है इसमें। गलती इसमें गलती अगर जैसा कि आपके पास प्रूफ ही है, आप मुझे दिखा सकते हैं, आपके पास कोई प्रूफ है? दिखाइए प्लीज।
कौन सा आपके पास प्रूफ है? कोई जो आप पेमेंट करते हैं कोई स्लिप प्रूफ है?
हाँ सारा है सर, वो ऑनलाइन किया है, कुछ गूगल से पे भी है।
ऑनलाइन ट्रांजैक्शन किया है? दिखाइए मुझे कहाँ है वो प्रूफ। ये प्रूफ दिखा रहे हैं कि इन्होंने पैसे कैसे पे किए हैं, क्योंकि देखिए मैं जब तक खुद सही नहीं हो जाता हूं मैं किसी का सपोर्ट नहीं करता हूं। और भाई मुझे प्रूफ दिखा रहा है, मैं देखता हूं कि हाँ ऑनलाइन ट्रांजैक्शन इन्होंने किए हैं नहीं किए हैं, वो भी मैं देख लेता हूं। आप मुझे दिखाइए कौन सा पे किया हुआ है, किस नाम से आपने पे किया उनको, दिखाइए मुझे।
इम्तियाज खान के नाम से सर ये
आपका नाम है सुधीर और ये नेम है भाई आपने पे किया इम्तियाज।
कुमार सुमन।
हाँ, यहाँ साफ साफ दिख रहा है इन्होंने पे किया है। आपने एक बार में पे, पे किया, कैसे पे किया है?
नहीं सर, उसको जैसे हमको कहीं जाते थे ना, बोला ये सेटअप लग गया तुम्हारा, आज पैसा दोगे तो इस मॉडल के साथ तुम्हारा शूटिंग करके हम वीडियो कल तक में एडिटिंग करके तुम्हारे पास भेज देंगे।
अब जब आप उनको बोलते, अच्छा ये कितने दिन पहले की बात होगी?
सर ये कम से कम चार महीने हो गए हैं।
चार महीने से आपका ये मामला फंसा हुआ है।
जी जी जी। और लास्ट में सर ये तीस नवंबर को इस, इसने जो है ना सेटअप लगाया, तो उस दिन भी मैंने इसको तीन हज़ार इसको मैंने भेज दिया। तो बोलो भैया आप ठीक है, तुम्हारा जो चार सौ रुपया है ना, आप एक भी गाना रिलीज कर दो मेरा मेन चैनल से, तो जो आप पोस्टर डिजाइनिंग का भी पैसे मांग रहे हो पाँच सौ रुपया, वो आपको हम खुशी से देंगे, लेकिन आप कर दो।
हम्म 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 हम्म
लेकिन उसके लिए वो बोल रहा भाई ये मैं नहीं करूँगा, पोस्टर डिजाइनिंग का लूँगा एक हज़ार, इसका क्या लूँगा, रिलीजिंग चार्ज लूँगा, उसके बाद तुम्हारा होगा गाना रिलीज, नहीं तो तुमको जो करना है करो।
हम्म। देखिए अगर इम्तियाज भाई आप ऐसा बोलते हैं तो बात भाईजान आप यहाँ गलत कर रहे हैं। ये गरीब आदमी है, आपको सपोर्ट करना चाहिए। आप इस इंडस्ट्री से, मैं आपको नहीं जानता, फर्स्ट टाइम आपका नाम सुन रहा हूँ, आपकी कंपनी का नाम सुन रहा हूँ, लेकिन ये गलत बात है। आप उनसे फोन पे लास्ट टाइम कब बात हुई थी आपकी?
सर अब तीसरा रोज हो रहा, जब भी मैं फोन रिसीव
आप फोन लगाइए उनको, ऑन कैमरा लगाइए। देखिए अभी ये भाई जिसको पैसा दिया है, जिनका नाम है इम्तियाज, वो एक छोटी सी जो भी है म्यूजिक कंपनी अपनी चला रहे हैं, लेकिन इनसे पैसा लिया जेके यादव कंपनी के नाम पे कि वीडियो बना के आपको दे देंगे। फोन लगाइए, ऑन करिए स्पीकर, देखिए अभी क्या बात होती है। आप बात करिए, पूछिए अपने प्रोजेक्ट बारे में क्यों नहीं कर रहे हैं, क्या हुआ। रिंग जा रही है अभी, रिंग जा रही है दोस्तों, देखिए क्या होता है अभी। रिंग जा रही है, देखते हैं क्या रिस्पॉन्स देते हैं, उठा के क्या बात होती है।
नहीं रिसीव कर रहा जी, एक बार और दोबारा ट्राई कर
नहीं उठाया फोन उन्होंने, ट्राई करिए उनका नंबर एक बार,
सर। और दिक्कत हुआ था क्या, ये राइटर लेके जो है ना, एक राइटर था, उसको बोला ये जो राइटर हमें सॉन्ग दे रहा ना, उसको बोला तुम बोलो उसको सॉन्ग देगा, हम बोले हम उस
फोन लगाइए। राइटर कौन से थे?
ये पशुपति पारस जी अच्छा राइटर भी है,
अच्छा, तो उनको अपने पैसे अलग से पे किए होंगे।
हाँ उसका तो हमारा दूसरा वो नहीं, तो ये बोला कि जो तुम उसको बोलो मेरे को सॉन्ग देगा दूसरे सिंगर के लिए, हम बोले वो
देखिए उठा रहे हैं क्या, रिंग जा रही, उठा नहीं रहे।
देखिए बहुत गलत बात है, किसी का पैसे लिया नहीं उठा रहे हैं।
Calling is not.
एक काम करिए, कट करिए, उनका नंबर मुझे बताइए, मैं अपने फोन से लगाता हूँ।
नहीं उठा
दोस्तों अभी मैं इनका नंबर अपने फोन से एक बार ट्राई करने के लिए जा रहा हूं, अगर उठा लिया, मैं यही चाहता हूं, मैं कोई कंट्रोवर्सी नहीं चाहता, मैं चाहता हूं कि इस भाई ने पैसे अपने पे किए हैं, मजदूर आदमी है और मुझे इसने फोन किया, भाई रो रहा था कि एक अनाथ बच्चे को मैं आगे बढ़ाना चाहता हूं। मैं फोन लगाता हूं पहले, क्या नंबर बताइए मुझे, ऐसा मत शो करिए, मुझे दिखा दीजिए, मुझे दिखा दीजिए, ऐसे दिखाइए, इधर से दिखाइए, एक मिनट, नंबर कौन सा, ऊपर वाला नीचे वाला?
नाइन सेवन।
मैं लगाता हूँ, एक मिनट रुको, एक मिनट एक मिनट, नंबर लगा रहा हूँ, देखता हूँ शायद मेरा नंबर दोस्तों उठा लें वो, और उठाते हैं तो बात करता हूँ, देखता हूँ भाई क्या बोलते हैं और क्या दिक्कत है। एक बार मैं ट्राई करता हूँ, स्पीकर ऑन करके आपसे बात करता हूँ, आपके सामने बात करता हूँ, देखिए क्या बात हो रही है। अभी रिंग नहीं जा रही है, उठा लेंगे तो अच्छी बात है। देखिए अभी इनका नेटवर्क नहीं लग रहा है, एक बार कट करके लगाता हूँ, एक बार फिर से कट करके लगाता हूँ, देखता हूँ क्या बोलते हैं। एक मिनट, मैं फिर से लगाता हूँ, नेटवर्क का इशू है इसलिए शायद फोन लग नहीं पा रहा है। मैं फिर से एक बार ट्राई कर रहा हूँ। ये देखिए स्पीकर ऑन करता हूँ, स्पीकर ऑन किया अभी, देखिए एक मिनट, नेटवर्क का इशू है शायद।
तो अभी जो मेरे नंबर से गए ना कॉल, उसकी वजह से वो सोच रहा दूसरा नंबर से ट्राई कर रहा है, उसकी वजह से मोबाइल को जो है ना बंद कर दिया है सर।
तो आपके फोन को नहीं उठाते हैं
न- मन हो गया तो उठा लिया, नहीं मन हुआ तो नहीं उठाया। और उठाते हुए तो एक मिनट टाइम देते, बोलता भैया मेरे पास टाइम नहीं है बात करने के लिए।
तो आप बोलते नहीं भैया जो मेरा प्रोजेक्ट हो तो दे दो,
मैंने कई दिन बोले सर, उसने भी व्हाट्सअप द्वारा भी भेज देते हैं जो तुमको जो इच्छा है वो करो। कई बार मेरे को धमकी भी दे दी है, लेकिन हम सोचते क्या उनसे बहस करें, लड़, मेरा जो काम है वो काम कर दो।
क्या धमकी देते हैं आपको,
बोलो तो उल्टा ही तुम्हारे ऊपर कंप्लेंट डाल देंगे।
किस चीज़ की कंप्लेंट डालोगे?
अब ये बोल रहा है ना सर, आप क्या चीज़ का डालेगा अब उसको तो इसी के मर्जी है ना।
तो पैसा आपने दिया, काम ये नहीं कर रहे, कंप्लेन आपके ऊपर कैसे डालेंगे?
वो।
लग गया फोन, एक मिनट रुकिए, फोन लग गया, रिंग जा रही दोस्तों, देखते हैं, रिंग जा रही है, देखते हैं बात करके।
आपको बाद में कॉल करता हूँ। हेलो,
हेलो,
हाँ बाद में कॉल करता हूँ आपको।
इम्तियाज भाई बात कर रहे हैं?
हेलो, आपको कॉल करता हूँ मैं।
ठीक है भैया।
देखिए मैंने फोन लगाया और फोन लगाने के बाद आगे से मुझे लग रहा है गाने वाने बज रहे हैं, हो सकता है कि इम्तियाज जी शूटिंग पे हो, लेकिन इन्होंने बोला कि बाद में कॉल करते हैं। अब देखिए, अब बाद में कॉल करते हैं, जरूर मैं इनसे बात करूंगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप लोग बताइए, जैसा कि भाई प्रूफ दिखा रहे हैं, सबूत दिखा रहे हैं, इनके पास पैसे हैं, और मैं आप तमाम ऐसे सिंगरों से पूछना चाहता हूं, आपको जेके यादव से गाना रिलीज कराना है तो दूसरे म्यूजिक कंपनी के बंदे को आप पैसे देके प्रोजेक्ट करा के क्यों उससे करवा रहे हैं? क्या जेके यादव का नंबर आपके पास नहीं है? आपको अगर वेव से काम करवाना है तो आप टीएफ को पैसा क्यों देते हैं? आपको टीएफ से काम करवाना है तो आप आरसीएम को पैसा क्यों देते हैं? आपको रिया से काम करवाना है तो आप वर्ल्ड वाइड का पैसा क्यों देते हैं, उस मालिक पैसा क्यों देते हैं? आपको जिससे काम करवाना है उससे मिलिए। यहां पे देखिए आपकी भी थोड़ी सी गलती है, लेकिन मैं जानता हूं कि आपको नॉलेज नहीं है, आपको इस इंडस्ट्री के बारे में पता नहीं है, लेकिन मैं उन सब भाइयों से अनुरोध करना चाहूंगा जो इस लाइन में काम कर रहे हैं, आप इनकी हालत देख सकते हैं, आप इन्हें देख सकते हैं क्या काम करते हैं, इनकी बॉडी, इनकी रहन सहन अंदाजा लगा सकते हैं।
गलती तो सर मेरा है।
बेचारा बारह घंटे पंद्रह घंटे मेहनत कर रहा है और एक अनाथ बच्चे को, जिनके मदर फादर नहीं है, ये मामा लगते हैं, उनके सगे मामा हैं, उनको आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। अगर ऐसा हो रहा है तो बहुत गलत है। और मुझे पता है यह इंटरव्यू जब लाइव होगा उसके बाद हो सकता है जो इम्तियाज जी हैं मेरे ऊपर भी दबाव डालें, मेरे ऊपर प्रेशर डालें, हो सकता है मारने की धमकाने की कोशिश करें, लेकिन ये काम मैंने ये सोच के नहीं किया है कि कोई मुझे धमकाएगा, कोई मारेगा, कोई गाली देगा, कोई दबाव डालेगा। मैंने ये सोच के किया है कि हर एक इंटरव्यू मेरा इंसाफ के लिए होगा, इंसाफ के लिए लड़ूंगा। और भाई जो है आज इंसाफ के लिए आया है और CHARCHAA में पावर वदम दिखती है भाई को, इंसाफ दिखता है, इसलिए दूर से चल के आया है, नहीं तो और भी कहीं ये जा सकते थे। भैया मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा, आपके पास सबूत है और मैं जानता हूं कि आपके पास जो पंद्रह घंटे खटता है कंपनी, उसके पास इतना टाइम नहीं है कि आके किसी के ऊपर एलिगेशन, इल्जाम लगाएगा।
जी
मैं इम्तियाज जी से बात करने की कोशिश करूंगा, उनसे पूरी कोशिश करूंगा बात हो जाए और आपके गाने वो बना दें।
जी जी
कोशिश करूंगा मैं जो भी जेके यादव का स्टाफ है, ऑनर है, मैं उनसे बात करके आपके गाने रिलीज करवाने की कोशिश करूंगा।
जी। और मेरे को सर बोला था हाई क्वालिटी की वीडियो देंगे।
हम्म
अभी जो जिस दिन मेरे बच्चे का शूटिंग भी हुआ था जिस गाने का, तो मैंने दूसरा सिंगर को, जो एक मेरा जानकारी सिंगर है, उसका भी देखे, बिल्कुल नॉर्मल जैसे गांव घर में वीडियो नहीं होता उस तरीका से वीडियो दिया, उसका रिलीज किए।
हम्म हम्म
तो हमने बोले भैया ठीक है, जो मेरा शूटिंग किया ना, आप लिपसिंग लिपसिंग जो किए हैं मेरे ऊपर एडिटिंग करके एक बार भेज दो।
हम्म हम्म
बोल रहा मैं कुछ नहीं भेजूंगा ना, तू मेरा पैसा दे पूरा, उसके बाद रिलीजिंग चार्ज दे, उसके बाद मैं तुम्हें दूंगा।
हम्म हम्म। अभी आप कोई पैसे मत पे करिएगा, कोई पैसे मत दीजिएगा।
आपने ग्यारह हजार छह सौ पचास पे किए हैं, टोटल बारह आपको देने हैं, जो भी साढ़े तीन सौ और देने हैं वो बाद में दीजिएगा।
जी जी।
पहले आप इनसे बात करने की कोशिश करिए, इनके ऑफिस में जाने की कोशिश करिए। मैं भी कोशिश करता हूं इनसे संपर्क साधने की, अगर मेरी बात होती है तो मैं भाई को जरूर समझाने की कोशिश करूंगा, आपका काम कराने की कोशिश करूंगा। मैं नहीं चाहता कि दो आदमी को लड़ा के मैं आपस में मजे लेने की कोशिश करूं। आप भी गरीब आदमी हो, कोर्ट कचहरी के चक्कर काटो, लेकिन हाँ मैं कोशिश करूंगा, लेकिन अगर नहीं होगा तो आपका लास्ट कदम क्या होगा, आप क्या करेंगे?
जब अगर नहीं मानेगा तो सर लास्ट में हम इसको कानून से हम लड़ेंगे।
आप लीगल एक्शन लेंगे, कोर्ट में जाएंगे?
जी जी, कोर्ट जाएंगे हम सर।
चलिए जरूर, क्योंकि हमारा उच्च न्यायालय सबको सजा देने का अधिकार रखता है, मुझे भी, आपको, उन्हें भी। अगर वो आपके साथ पैसा लेके गलत कर रहे हैं, आपका काम नहीं कर रहे हैं, तो फोर ट्वेंटी उनके ऊपर लागू होता है, आप आगे एक्शन ले सकते हैं। धन्यवाद, आप चर्चा में आए, तहे दिल शुक्रिया। वो फोन नहीं उठा रहे हैं, उठाया फोन, सॉरी फोन उठाया, आपका नहीं उठाया, मेरा उठाया, मुझे जानते भी नहीं है इसलिए अननोन नंबर से मैं उठा लिया, लेकिन वहां से आवाज आ रही, शायद कोई शूटिंग चल रही है, वो फ्री होंगे, मुझे बोल रहे हैं मुझे कॉल करेंगे, मेरी उनसे बात होगी, मैं जरूर आपके लिए उनसे चर्चा करूंगा और कोशिश करूंगा आपको इंसाफ मिले। ठीक है,
जी जी। और मैं जो मेरे को इंसाफ मिले सर ठीक है, लेकिन जैसे आज मेरे साथ हुआ, अगर इसको ऐसा सबक मिलना चाहिए कल किसी और के साथ ना हुए। अगर सर मान के चलिए आज हम थोड़ा सा मूर्ख आदमी, हम पढ़े लिखे तो है नहीं सर, इसके वजह से हम दूसरे से काम करवा लिए, और अगर और कोई भी तो जाता होगा ना सर, और के साथ तो ऐसे कर रहा है ना, तो
जरूर जाता जाते होंगे और आपने बहुत अच्छी बात कही, इसलिए मैंने पहले ही कह दिया कि आप लोग जैसा इन्होंने किया वैसा आप लोग बिल्कुल ना करें, क्योंकि भोजपुरी इंडस्ट्री में आजकल ऐसे लोग हैं, ऐसे लोग हैं, इसी वजह से बहुत सारे सिंगरों के हौसले पस्त हो रहे हैं, अच्छे अच्छे सिंगर आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, उन्हें लूटा जा रहा है, उनके साथ गलत व्यवहार हो रहा है। लेकिन मैं उनसे बात करूंगा, आपकी लड़ाई जरूर करूंगा।
वो भी सर हमारा बच्चा है, कुछ निकलने का ये नहीं है जो सर हम बच्चे के ऊपर पैसे खर्चे कर रहे हैं तो ये नहीं है जो मेरा बच्चा कामयाबी नहीं है। जब कामयाबी देख के उसके ऊपर हमने पैसे खर्चे किए हैं।
क्या नाम है उनका? इंद्रजीत बिहारी।
जी जी, इंद्रजीत बिहारी
आप अगर हो सकेगा तो उनको यहाँ लेके आइएगा, एक बार चर्चा में इंट्रोडक्शन कराऊंगा परिवार से, अगर उनकी आवाज अच्छी होगी तो जरूर मैं कुछ कंपनियों से बात करके उनके लिए कुछ गाने लिखवाऊंगा, गवाने की कोशिश करूंगा और आपको पैसे पे नहीं करने हैं।
सर। ठीक है सर, फिलहाल तो अभी तो हम नहीं मंगा सकते हैं, ये मार्च अप्रैल में हम उसको मंगाएंगे।
कोई बात नहीं, दो महीने, तीन महीने, चार बार जब भी वो बाबू आएगा मुझसे एक बार जरूर मिलवाना, मैं कोशिश करूंगा उस भाई को चार पांच सात गाने अलग अलग कंपनियों से करवाने के लिए, गवाने के लिए। बाकी फिर उनकी मेहनत और उनका लक डिसाइड करेगा।
सर हमारे लिए तो उसका मेहनत बहुत अच्छा है, जो मेहनत हमारे करके दिखाए, अभी हल्की उसका एज है बारह साल, और लेकिन जो मेरे को टैलेंट दिखाए हैं और तो उसके मेहनत के अनुसार से हमने पैसे यूज किए हैं उसके ऊपर।
चलिए ठीक है सर, अच्छी बात है, जो मेहनत करेगा वो आगे जाएगा, कोई रोक नहीं सकता है, क्योंकि टैलेंट ऐसी चीज है, सूर्य की किरणें कितना भी बादल होता है फाड़ के निकलती हैं, तो टैलेंट भी फाड़ के निकलेगा। धन्यवाद, आप चर्चा में आए, तहे दिल शुक्रिया,
ठीक है सर, नमस्कार।
नमस्कार।